Hello students and aspirants, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel daily GS dose पर। हमेशा की तरह एक बार फिर हम हाजिर हो गए हैं अपने एक इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। तो आज हम लेकर आए हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन। आज हम बात करेंगे Expected Cut-off और इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स के बाद आज फाइनली हम बात करने वाले हैं कि क्या एक Expected Safe Score आ रहा है UPSI के एग्जाम्स का। तो जिस तरीके की आप जान रहे हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने ये उप निरीक्षक की पोस्ट की जो वैकेंसीज निकाली थी, UPSI की जो वैकेंसीज निकाली थी, इसके पेपर्स फिलहाल में हो रहे हैं। तीन शिफ्ट्स यानी डेली बेसिस पे अगर आप देखें तो मॉर्निंग, नून और इवनिंग शिफ्ट में तीन पालियों में पेपर हो रहे हैं और काफ़ी दिन से पेपर चल रहे हैं और अभी भी आगे उम्मीद लगाई जा रही, कयास लगाया जा रहा है कि इस पूरे महीने के अंत तक पेपर चलते रहेंगे। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी थी और काफ़ी ज़्यादा एनरोलमेंट हुआ, इस वजह से ये जो पेपर है इन द लॉन्ग रन चल रहे हैं। तो कई, अ, हमने दो इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाए हैं, अगर आपने फिलहाल वो नहीं देखे हैं तो आप हमारे, हमारे चैनल पे वो अपलोडेड वीडियोस ज़रूर देखें। पहले वीडियो में हमने बात की थी Expected Cut-off की, जो कि इस बार जाने वाली है UPSI के एस्पिरेंट्स और उनके पेपर्स में। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे ज़रूर देखिए, कहीं ना कहीं आपको हिंट ज़रूर लगेगा कि कितने सवाल out of 40 questions in each topic आपको सही करने ही करने हैं to get eligible for the cut off, जो कयास लगाया जा रहा है कि इस बार की Expected Cut-off रहेगी। दूसरे वीडियो में हमने बात करी है इंपॉर्टेंट टिप्स और ट्रिक्स की कि क्या चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है पेपर देने के दौरान अगर आपने अभी तक पेपर नहीं दिया है, और क्या चीज़ें आपको भूल के भी नहीं करनी है अगर आप अभी पेपर में सिटिंग देने वाले हैं UPSI के एग्जाम में। फिलहाल आज के एग्जाम, आज के वीडियो में हम बात करेंगे इस इंपॉर्टेंट एग्जाम के सेफ स्कोर की, यानी क्या ऑर्डर जा सकता है मेरिट का इस बार के पेपर में। तो आइए देखते हैं, पेपर को थोड़ा सा एक समरी ले लेते हैं। पेपर जो है वो टोटल जो है 160 क्वेश्चंस का पेपर है, जिसे हमें 2 घंटे यानी 120 मिनट में कंप्लीट करना है। पेपर में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है किसी भी क्वेश्चन में। 4 सेक्शंस हैं पेपर के सब्जेक्ट वाइज, अगर आप ध्यान दें तो जनरल स्टडीज, जनरल हिंदी, उसके बाद आपके मैथ्स और रीजनिंग, इन 4 पोर्शंस में 40-40 क्वेश्चंस ईच आते हैं, जिसमें कितने क्वेश्चंस लगभग सही होने चाहिए उसका जो हमने एक एक्सपेक्टेड वीडियो बनाया है वो हमारे चैनल पे अपलोडेड है। तो आज हम बात करेंगे कि ओवरऑल क्या कट ऑफ जानी चाहिए, क्या मेरिट जानी चाहिए। आइए बात करते हैं। UP Police SI cutoff is the minimum score that any applicant must achieve in order to pass the test. जैसा कि मैंने आपको बताया कि हर पोर्शन में यानी हर सब्जेक्ट के 40 क्वेश्चन में आपको 30% क्वेश्चन के सही जवाब देने ही देने हैं अगर आपको कट ऑफ के लिए एलिजिबल होना है। और अगर ओवरऑल कट ऑफ की बात करें तो ओवरऑल आपको 50% इन दी होल एग्जाम लाने ही है अगर आपको कट ऑफ में अपने आप को एलिजिबल होते हुए देखना है। UPSI written test has 160 questions as I already told you and which carries 2.5 marks each, यानी 2.5 नंबर का एक प्रश्न है और कोई भी निगेटिव मार्किंग का जो है प्रावधान नहीं है इस पेपर में।
आइए Safe Score की बात करते हैं। तो जैसे कि हम जानते हैं, हमने पहले अपने पिछले वीडियोस में भी बताया है कि 2015-16 में जब ये भर्ती आई थी UPSI की, तो उस बार की जो मेरिट थी काफ़ी हाई गई थी। आज हम वो डिस्कस करेंगे और जो इस बार की जो हम कयास लगा रहे हैं, Expected Cut off है, जो Expected Merit है, उसके बारे में बात करेंगे इन कंपेरिजन टू 2015 एंड 16। तो आइए देखते हैं फिगर्स 2015 और 16 के क्या रहे। जनरल कैटेगरी के लिए अगर हम देखें तो आउट ऑफ 400 यानी 400 नंबर के पेपर में 332 नंबर पॉइंट नाइन वन, तो आप अगर उसको राउंड ऑफ करें तो लगभग 333 नंबर जा रहे हैं अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं और आउट ऑफ 400। तो ये आप देख रहे हैं कि किस तरह से ऑर्डर जो गया है मेरिट का वो बहुत हाई गया है। पिछले बार जो पेपर हुआ है 2015-16 की बात कर रही हूँ मैं। ओबीसी कैटेगरी के लिए अगर देखा जाए तो 321 यानी ज़्यादा फर्क नहीं है जनरल और ओबीसी की कैटेगरी में अगर हम मार्क्स वाइज देखें तो कुछ 10 से 9 पॉइंट्स का फ़र्क आ रहा है। और ये जो फ़र्क है यही इस बार भी कयास लगाया जा रहा है कि यही जो इतना मिनिमम फ़र्क है यही इस बार भी मेरिट में रहेगा। एससी, एससी कैंडिडेट्स की बात करें तो उनका जो कट ऑफ जो मेरिट गई थी आउट ऑफ 400 वो गई थी 283.91। एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो उनकी जो गई थी 235.41 जो है ये उनकी गई थी merit out of 400 marks. Ex serviceman उनकी बात करें, जो एक्स सर्विसमैन का कोटा होता है तो उनकी भी कट ऑफ बहुत ज़्यादा कोई लो नहीं गई है, हाई कट ऑफ ही थी for the people who are the who were the ex serviceman. उनकी कट ऑफ गई थी 271.5 आउट ऑफ 400। और फीमेल्स की बात करें, क्योंकि दो कोटे होते हैं फीमेल्स और एक्स सर्विसमैन का कोटा, तो फीमेल्स के कोटे की बात करें आउट ऑफ एनी कैटेगरी, यानी अगर आप महिला हैं और आप जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं तब भी आप इस कोटे के लिए एलिजिबल हैं। और जो पिछले बार के पेपर्स यानी पिछली बार के उप निरीक्षक की पोस्ट, UPSI की पोस्ट की जो मेरिट गई थी उसके लिए फीमेल्स को मिले थी 239.25 आउट ऑफ 400। तो ये कुछ डेटा था, कुछ फिगर था जो हम चाहते थे हम आपके साथ शेयर करें, क्योंकि काफ़ी हद तक हमें पिछले पेपर्स की मेरिट से अंदाज़ा लग जाता है, कयास लग जाता है, एक हल्का सा एक लुक मिल जाता है आने वाले पेपर्स यानी अभी जो पेपर चल रहे हैं in the in the run UPSI के, उसकी क्या मेरिट जाने वाली है। तो इसके कंपैरिजन में अब हम बात करेंगे कि क्या अभी तक जो पेपर जितने हो गए हैं और फिलहाल में आगे आने वाले जितने भी पेपर्स होंगे, डेटा बेशक चेंज होगा क्योंकि एक एक्सपेक्टेड Merit और कट ऑफ का वीडियो है, Expected Safe Score का वीडियो है, लेकिन फिलहाल जितनी पारियों में पेपर हो चुके हैं उनसे जो कयास लगाया है आइए हम उसको दिखाते हैं आपको इन कंपैरिजन टू 2015 एंड 16 पेपर। तो अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो जो हमने अभी तक कयास लगाया है वो ये है कि 325 प्लस, यानी पॉइंट में हम नहीं बताएंगे क्योंकि पॉइंट एक रियल फिगर हो जाता है और हम अगर यहाँ पे क्योंकि हम एक्सपेक्टेड फिगर की बात करें तो लगभग 325 के ऊपर ही आपकी मेरिट जाने की पूरी संभावना है अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और अगर आप UPSI का पेपर इस बार देने वाले हैं या दे चुके हैं।
ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो 320 प्लस जो है ये इनका कयास लगाया जा रहा है आउट ऑफ 400 मार्क्स इस बार की मेरिट का। एससी कैंडिडेट्स की बात करें तो आउट ऑफ 400 280 प्लस यानी 280 प्लस मार्क्स की मेरिट जा रही है। एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो 235 प्लस की कट ऑफ जा रही है, मेरिट जा रही है out of 400 marks. Ex service man, जैसा कि मैंने आपको बताया एक्स सर्विस मैन और फीमेल कोटा की बात करें तो एक्स सर्विस मैन का इस बार का जो जा रहा है, पिछली बार में 270 था और इस बार अगर हम देखें तो 5 पॉइंट्स तक इंक्रीज बैठ रहा है। तो ये जो Expected Merit है this is out of 400। और फीमेल्स की बात करें तो 240 तक इनका जो है कयास लगाया जा रहा है कि मेरिट लिस्ट जाएगी आउट ऑफ 400 मार्क्स। अगर आप चाहें तो आप इसको पीछे करके शेयर कर सकते हैं, आप, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और देख सकते हैं कि क्या एक कंपैरिजन जो है वो बन रहा है इस बार की Expected Merit लिस्ट में और जो फैक्ट्स और डेटा था पिछली बार की मेरिट लिस्ट यानी 2015 टू 16 के में होने वाले SI के पेपर की। तो इसी तरीके से आप थोड़ा सा जज कर सकते हैं कि अगर आपने ये पेपर दे दिया है तो आपकी क्या परफॉर्मेंस रही है। आप कैलकुलेटिव बेसिस पे एक इस तरीके का एक आउटकम के साथ आ सकते हैं कि आप कहीं ना कहीं एलिजिबल हैं और अगर एलिजिबल हैं तो कहाँ तक आपकी जो है प्लस कट ऑफ या मेरिट बन रही है पर्टिकुलरली आपके आंसर की से। और अगर आप देने वाले हैं, यानी अगर आप सिटिंग देने वाले हैं UPSI का पेपर आगे देने वाले हैं आगे आने वाले दिनों में, तो आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से आप एक, एक लुक आपको मिल जाएगा, एक आउटलुक मिल जाएगा सारे ही 40 के जो 40-40 सवालों के जो पोर्शंस होते हैं उसमें इजीली कि कितने हद तक आपको सही करने ही करने हैं, because there is no negative marking. तो एक कैलकुलेटिव और एक नॉर्मलाइजेशन अप्रोच रहेगी अथॉरिटी की आंसर निकालने के लिए, इसलिए आपको बहुत बेहतर ढंग से अपने हर स्टेप को आगे बढ़ाना है और हर सवाल को बहुत सोच समझ के करना है। इसी उम्मीद के साथ कि आपको ये वीडियो क्वाइट यूजफुल लगा होगा अपने पेपर्स के लिए, विदा लेते हैं आपसे, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। अगर आपने UPSI के और दो इंपॉर्टेंट वीडियोस जिसका मैंने जिक्र शुरुआत में किया था वो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर शेयर करूंगी, इसे आप ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Keep subscribing to our channel Daily GS Dose and thank you for watching.